प्रश्न सात, राखी को 250 रुपया मूल्य के खेल सामग्री तथा 220 रुपया मूल्य के चमड़े का बैग क्रमशः 6% और 12% बिक्री कर देकर खरीदना पड़ा हो तो बतलाइए उसने कुल कितने रुपये चुकाए। तो प्रश्न सात में लिखेंगे हम खेल सामग्री, खेल सामग्री, खेल सामग्री का मूल्य बिक्री कर सहित, बिक्री कर सहित। तो खेल सामग्री का मूल्य बिक्री कर सहित कितना हो जाएगा? तो 250 जोड़ 250 जोड़ 250 का 6%, तो कितना लग रहा है? तो खेल सामग्री पे बिक्री कर लग रहा है 6%। तो खेल सामग्री का मूल्य बिक्री कर सहित यानी बिक्री कर के समेत बिक्री कर अगर उसमें जोड़ दें तो कितना मूल्य हो जाएगा? 250 रुपया मूल्य का खेल सामग्री है, लेकिन उस पर 6% बिक्री कर लग रहा है, तो खेल सामग्री का मूल्य बिक्री कर सहित हो जाएगा 250 जोड़ 250 का 6%, यानी किसका 6%? तो 250 का 6% को 250 में जोड़ देंगे तो खेल सामग्री का बिक्री, खेल सामग्री का मूल्य बिक्री कर सहित निकल जाएगा, यानी 250 जोड़ 250 का 6% कितना हो जाएगा? तो 250 का प्रतिशत हटाएंगे तो छः बटा सौ हो जाएगा, प्रतिशत हटाएंगे तो बटा में सौ हो जाएगा। तो देखिए एक शून्य से एक शून्य काट लिए, दो पचे दस, दो तिया छः, एक शून्य से एक शून्य काट लिए, दो पचे दस, दो तिया छः काट लेंगे और पच पचे पच्चीस, यानी कितना आ गया? तो 250 जोड़ पाँच का तीन यानी पाँच तिया पंद्रह गुना होता है, का जब भी लिखा हो तो गुना करेंगे तो पाँच का तीन कितना हो जाएगा? पंद्रह, पाँच तिया पंद्रह। अब देखिए पंद्रह रुपया यानी 250 का छः प्रतिशत कितना हो गया? पंद्रह।
ठीक है, दो सौ पचास रुपया का छः प्रतिशत कितना हो जाएगा? पंद्रह रुपया, यानी उसको पंद्रह रुपया बिक्री कर लग रहा है। तो बिक्री कर को जोड़ देंगे तो दो सौ पचास में पंद्रह जोड़ेंगे यानी दो सौ पैंसठ रुपया। तो दो सौ पैंसठ रुपया क्या आ गया? खेल सामग्री का मूल्य बिक्री कर सहित। खेल सामग्री का मूल्य बिक्री कर सहित कितना आ गया? दो सौ पैंसठ रुपया। ठीक है, अब लिखेंगे चमड़े का बैग, तो लिखेंगे बैग, बैग, बैग का मूल्य बिक्री कर सहित कितना हो जाएगा? बैग का मूल्य बिक्री कर सहित बराबर हो जाएगा तो दो सौ बीस रुपया मूल्य के चमड़े का बैग, कितना का चमड़े का बैग है? दो सौ बीस रुपया। तो दो सौ बीस जोड़ दो सौ बीस का कितना प्रतिशत लग रहा है? बारह प्रतिशत। ठीक है, चमड़े का बैग पे बिक्री कर लग रहा है बारह प्रतिशत, तो दो सौ बीस रुपया में दो सौ बीस रुपया मूल्य है चमड़े का बैग का, और उस पर बारह प्रतिशत बिक्री कर लग रहा है, यानी दो सौ बीस में अगर दो सौ बीस का बारह प्रतिशत को जोड़ दें तो बैग का मूल्य बिक्री कर सहित निकल जाएगा। तो कितना हो जाएगा? तो दो सौ बीस जोड़ दो सौ बीस का बारह प्रतिशत यानी बारह बटा सौ, प्रतिशत हटाएंगे तो बटा में सौ आ जाएगा। तो इस तरह लिख लेंगे, एक शून्य से एक शून्य कट गया, एक शून्य से एक शून्य कट गया, तो देखिए बाईस गुना बारह कर देंगे यानी दो सौ बीस जोड़ दो सौ बीस यानी बाईस गुना बारह का मतलब क्या होता है गुना, तो बाईस गुना बारह करेंगे तो कितना आएगा? बाईस गुना बारह करेंगे तो आ जाएगा, देखिए बाईस दूना चौबीस, हाथ में रहा दो, बाईस दो, माफ़ कीजिएगा बाईस दूना चौवालीस, हाथ में रहा चार, बाईस गुना एक बाईस, बाईस चार छब्बीस, यानी दो सौ चौंसठ बटा दस, बटा में क्या है दस है, यहाँ पे एक शून्य तो कट चुका है, तो दो सौ चौंसठ बटा दस आ गया, तो कितना हो जाएगा बराबर दो सौ बीस जोड़, अब दस से भाग देंगे तो कितना हो जाएगा छब्बीस दशमलव चार हो जाएगा, छब्बीस दशमलव चार, ठीक है, यानी छब्बीस दशमलव चार रुपया उसको लग रहा है बिक्री कर, बारह प्रतिशत के हिसाब से कितना लग रहा है छब्बीस दशमलव चार रुपया। अब इसको जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, तो छः दो दो चार और दो यानी दो सौ छियालीस दशमलव चार, कितना आ गया दो सौ छियालीस दशमलव चार। तो बैग का मूल्य बिक्री कर सहित कितना हो गया दो सौ छियालीस दशमलव चार रुपया। तो इस तरह लिख लेंगे। अब क्या पूछ रहा है हमसे कि बतलाइए उसने कुल कितने रुपये चुकाए, तो लिखेंगे अतः राखी अतः राखी राखी ने कुल रुपये राखी ने कुल कुल रुपये चुकाए, अतः राखी ने कुल रुपये चुकाए, कितना चुकाई राखी ने, तो खेल सामग्री का मूल्य बिक्री कर सहित कितना आया था दो सौ पैंसठ रुपया, तो दो सौ पैंसठ और ये कितना आ गया देखिए बैग का मूल्य बिक्री कर सहित कितना आ गया दो सौ छियालीस दशमलव चार, तो इसको भी जोड़ देंगे दो सौ छियालीस दशमलव चार, यानी कितना आ जाएगा, तो दशमलव चार को दशमलव चार ही रहने देंगे, छः पाँच ग्यारह, हाथ में रहा एक, छः चार दस एक ग्यारह, हाथ में रहा एक, दो दो चार एक पाँच, यानी पाँच सौ ग्यारह दशमलव चार रुपया। तो राखी ने कुल रुपये कितना चुकाया है पाँच सौ ग्यारह दशमलव चार रुपया, तो यही इसका उत्तर है। अब देखिए दशमलव के बाद दशमलव के बाद हम शून्य दे सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो दो सौ छियालीस दशमलव चार शून्य रुपया हम इसको लिख सकते हैं, ठीक है। इसको भी देखिए छब्बीस दशमलव चार शून्य रुपया हम लिख लेंगे, तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि दशमलव के बाद हम कितना भी शून्य दें कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो कितना आ गया दो सौ छियालीस दशमलव चार शून्य रुपया। अब यहाँ भी हो जाएगा चार शून्य और यहाँ भी चार शून्य, तो पाँच सौ ग्यारह दशमलव चार शून्य रुपया राखी ने कुल रुपये चुकाए हैं। तो दशमलव के बाद हम कितना भी शून्य दे दें, देखिए पाँच शून्य भी दे देंगे, दस शून्य भी दे देंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो अगर इसको हम पढ़ना चाहें तो किस तरह पढ़ेंगे, पाँच सौ ग्यारह रुपया चालीस पैसा। अगर रुपया पैसा में पढ़ना चाहें तो क्या होगा, पाँच सौ ग्यारह रुपया चालीस पैसा। जैसे इसको पढ़ना चाहें तो दो सौ छियालीस रुपया चालीस पैसा, ठीक है।